नमस्कार पब्लिक एश्या नियूज में आपका स्वागत है 31 माई को थाना मसूरी छेतरा गंत एक सविंदव रिद्यूत कर्मी की हत्या के संबन में पंजिकृत पंजिकृत अभियोग में शक के अधार पर निर्दोश लोग नामजद हुए थे लेकिन पुलिस लाइन के डॉक स्कौट के लीना नामक फीमेल शौन ने अपनी कारिक उशल्ता दिखाते हुए पुलिस को दिये एहम सुराग जिनके अधार पर थाना पुलिस ने परदर परद घटना का अनावारन कर तीन अभियोगतों को गरफतार कर लिया है इस प्रकार निदेश जेल जाने से बचे और सही मुझरिम सलाकों के पीछे हुए वरिस पुलिस अध्यक्ष शिरिकला निधी नेथानी ने जहां पुलिस अध्यक्ष ग्रामिन नीरज जादोन के नेतुब में कठी टीम जिसमें सीओ सदर धर्मिन चोहान वा इंस्पेक्टर मसूरी वा अन्य शामिल थे वही शान लीला को उसके बहतिरीन कारे के लिए नया पट्टा रसी मुलायम गद्दा आदी के पुरुसकार करने का आदेश दिया है उक्त फीमेल शान लीला लेबरे डॉर्ड किस्म की है जिसकी उम्र करीब धाई वर्ष की है उक्त शान लीला अभी कुछ दिन पूर्व ही ITBP प्रतिशन केंद्र पंचकुला से प्रशिकन प्राप्त कर आई है खुलासे की बाद सब का ध्यान वा शबासी पाकर लीना बहुत खुश नजर आई है एक गुडवर किया गया है SPRA नीरज, CEO सदर, SHO मसूरी और उनकी टीम के द्वारा एक तारीकों एक यूवर्ग की जगल ने हथ्या कर दी गई थी जिस संबंद में परिविजनों ने 22 सवाक उस लोगों के नाम दर्ज करवाये थे इसी करम में जब डॉग स्कॉट की जो हमारी डॉग है लीना उसने जब वहां पर देखा उसको जब वहां पर ले जाया गया ट्रैक करवाया गया तेकी स्कूल के पास जाकर वो रुखी और उसने वहां पर अपने पन्यों से इसारा किया इस पूरे के बाद जो शक है पुलिस का वो आसपास के जो वहां पर आने जाने अक्सर जो वहां उठते बैठते थे खुश टड़की उन पर गहराया इसके बाद इलेक्ट्रोनिक सर्वेलेंस और मैन्वल इंटेलिजेंस इनके माध्यम से पुलिस ने जब और जानकारी करी तो पासी में रहने वाले तीन अभियुक्तों को पुलिस ने सबूतों के साथ गिरिफ्तार किया है वहीं जो मिरतक है उसकी मोटर साइकल और अन्य तीजे भी वहां से परामत कर ली गई है इस प्रकार एक साइंटिफिक विवेचना से निड़्दोस लोग जेल जाने से करन होते हैं चाहिए वो पठा हो चाहिए अन्य चीजें हो उसके रहने का प्लेज उसका गद्दा सभी जो है एक्दम आधुनिक और नया दिया जा रहा है और इसके लिए जो हमारा डॉग स्कॉर्ड है वो भी काफी बदाई का पात रहे है ताजा और रोचा खबरों के हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें नीचे दिये बेल आइकन को जरूर प्रेंगे